हेलो दोस्तों नमसकार आज के इस वीडियो में हम बात करते हैं लीव के लिए बहतरीन मैडिसन, जो कि लीव की सारी गंदगी को बहतर तरीके से बाहर निकालने में मदद करती हैं. वैसे लीवर की गंदगी को बाहर करने के लिए कई दवाया हैं होमियोपेथी में जैसे चेलिडोनियम मेजस, मायरिका सेरिफेरा, शीनोपोडियम, कालमेग इत्यादी इन सभी से बहतरीन मैडिसिन हाइड्रेस्टिस है आज के इस वीडियो में बात करते हैं हाइड्रेस्टिस के महत्वपून दस इंडिकेटर लक्षन की इसका इंडिकेशन क्या है और दवा को कैसे यूज किया जाए पूरी बात समझने की कोशिश करते हैं एक, ना तो भूप लगती है ना तो प्यास लगती है और किसी भी प्रकार का भोजपदार्थ खाने की इच्छा नहीं होती अगर भोजपदार्थ खा लेते हैं तो उल्टी हो जाती है या उल्टी जैसा लगने लगता है दो, पेट में खाली पंसा महसूस होता है और खास बात कुछ भी खा लेने के बाद उल्टी जैसा प्रतीत होने लगता है तीन, कब्स बना रहता है और मलत्याग करने की इच्छा नहीं होती है चार, खाना खाने के बाद काफी देर तक ऐसा लगता है कि भोजन पेट में रखा हुआ है पाचन शक्ती एकदम कमजोर हो गई हो पांच, लीव की साइज बढ़ गई हो, कठोर हो गया हो तथा लीव में गांट जैसी बन गई हो अगर ऐसी स्थिती काफी दिनों तक बनी रहती है तो तवचा का रंग हलका पीला सा होता है आँख की पुतली का रंग पीला दिखने लगता है और दाहिने तरफ पसलियों के नीचे भारीपन जैसा प्रतीत होता रहता है 6. कमजोरी लगती है और कमर दर्द करता है 7. आलसमे जलन सी होती है उसके लिए बेहतरीन दवा है हाइड्रेस्टिस 8. नाक बंद सी रहती है और ठंडी हवा के जोंके से यह परेशानी और बढ़ जाती है और नाक से पीला श्राब निकलता है 9. महिलाओं में अंतरंग होते समय जलन या दर्द होना 10. ऐसा प्रतीत होता है कि गले में कुछ फंसा हुआ है और खखारने के बावजूद नहीं निकल रहा है अगर उपर्युक्त बताए गए 10 लक्षनों में से आपको 3 या उससे अधिक लक्षन मिल रहे हो तो इस दवा को जरूर यूज़ करें आप होमियोपेथिक के मेडिकल स्टोर से हाइडरेस्टिस का मदर टिंचल ले लीजिए इसका 15 बूंद आधा कप पानी में डाल कर 3 बार पीजिए आपने वीडियो पूरा देखा जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहें तो सब्सक्राइब करें